Hello everyone, welcome back to the another video of Android pentesting series. So यहाँ पे हम ये देखेंगे कि जो डिफरेंट डिफरेंट टूल्स है उसकी हेल्प से हम कैसे एप्लीकेशन को डिकम्पाइल करके उसके vulnerabilities को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। सो, मैंने प्रीवियस वीडियोस में intent और deeplink को एक्सप्लोर करना दिखाया था एंड mobsf की हेल्प से स्टैटिक एंड डायनेमिक टेस्टिंग की थी। तो स्टैटिक एनालिसिस के अंदर ये डिफरेंट डिफरेंट टूल्स आते हैं जिसकी हेल्प से हम जो APK होती है उसको डिकम्पाइल करते हैं। डिकम्पाइल करने के बाद हम उसका कोड को रीड कर सकते हैं, लाइक androidmanifest फाइल है या जितनी भी फंक्शनलिटीज़ वो यूज़ कर रहा है उसके वर्क फ्लो को देख सकते हैं। अगर कोई सेंसिटिव जो इन्फॉर्मेशन है वो हार्ड कोडेड हुई वो आ जाके देख सकते हैं। तो इसकी हेल्प से हम डिफरेंट डिफरेंट vulnerabilities आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो जब हम android testing करते हैं तो उसमें दो पार्ट होता है, स्टैटिक एंड डायनेमिक। तो अभी भी स्टैटिक में हम देखते हैं कि डिफरेंट डिफरेंट टूल्स जो है मैंने लिस्ट मेंशन कर रखी है। एंड जो मेरी जो एंड्रॉयड बिल्ड वाली जो एप्लीके वीडियो थी वहाँ पे मैंने ये मेंशन किया था कि कैसे एप्लीकेशन बिल्ड प्रोसेस हो रहा है, कैसे एप्लीकेशन क्रिएट हो रही है। तो यार थोड़ा सा इस रिकैप दे देता हूँ। मेन डॉट क्लास जो होती है जावा जावा सी कंपाइलर की हेल्प से मेन डॉट क्लासेस में कन्वर्ट होती है। लाइक जो डेवलपर है उसने अगर जावा में कोड लिखा है तो जावा सी कंपाइलर की हेल्प से वो बाइट कोड में कन्वर्ट कर देता है। तो जो क्लास क्रिएट लाइक जो फाइल क्रिएट होती है वो मेन डॉट क्लासेज या मेन डॉट क्लास क्रिएट होती है। एंड देन वो डी ई एक्स कंपाइलर की हेल्प से डेल्विक बाइट कोड में कन्वर्ट होती है। तो उसका एक्सटेंशन होता है डॉट डी ई एक्स। तो मैं यहाँ पे मेन एक फाइल का नेम एग्जांपल ले रहा हूँ, अदरवाइज जो एक्सटेंशन है वो यहाँ पे डी ई एक्स कन्वर्ट हो जाएगा। एंड देन वो डेल्विक वर्चुअल मशीन या ए आर टी जो कि आर्किटेक्चर पे डिपेंड करता है कि वो क्या यूज़ कर रहा है, वो एक नॉर्मल APK क्रिएट हो जाएगी। तो जब हमारे पास APK आ जाती है ऑर्गेनाइजेशन की तरफ या, या bug bounty करते हैं तो उसको डिकम्पाइल करके हमें कोड रीड करना होता है, reverse engineering करनी होती है कि अगर कोई vulnerabilities हो तो हम उसे एक्सप्लोइट कर सकते हैं, जो कोड है उसका वर्कफ्लो देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम डिफरेंट डिफरेंट टूल्स की हेल्प से उसको डिकम्पाइल करेंगे एंड देन उस पर एक्सप्लोइट करेंगे। सो लेट्स सी. सो यहाँ पे मैंने जो हमारा वंडरबल एप्लीकेशन है एंड्रॉइड वो डाउनलोड कर लिया है। तो इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। अदरवाइज आप डिफरेंट एप्लीकेशन भी यूज़ करते हो लाइक डीवा, अनक्रैकेबल, जो भी आपको एप्लीकेशन सूटेबल लगे वो आप डाउनलोड कर सकते हो। सो, सबसे पहले जो APK होती है वो एक जिप आर्काइव टाइप में ही होती है जिसके अंदर Y M L, X M L जो रिसोर्सेज होती है वो प्रेजेंट होते हैं। तो APK को हम एक जिप फॉर्मेट में ही मान रहे हैं तो उसको एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। सो सिंपली मैं यहाँ पे सबसे पहले एक फोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ जिसके अंदर मैं एक्सट्रैक्ट करूँगा। सो यहाँ पे मैं सेवन जिप की हेल्प से एक्सट्रैक्ट करूँगा।
सो आप जाते हैं टेस्ट में एंड यहाँ पे आप देख सकते हो जो हमने प्रीवियस वीडियो में APKTool की हेल्प से डिकम्पाइल किया था तो उसमें ये सारी क्लासेस नहीं दिख रही थी, वो मैं इस वीडियो में आगे दिखाऊंगा कैसे क्या हो रहा है। तो यहाँ पे androidmanifest फाइल है, वो जाकर आप देख सकते हो। एंड यहाँ पे मेन जो फाइल है वो classes dot D E X file है, जो हम APK के बाद में जो डी एक्स फॉर्मेट क्रिएट हो रहा होगा। अब डी एक्स फॉर्मेट में क्या होगा, ये सारा कोड मेंशन होगा जिसकी हेल्प से हम आगे देखेंगे। तो यहाँ पे रिसोर्सेज और सब प्रेजेंट है। तो सबसे पहले जो डी ई एक्स फाइल है तो अब उसको जावा फाइल जो रीडेबल फॉर्मेट है उसमें कन्वर्ट करना होगा, जिसकी हेल्प से हम उसको रीड कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप टूल की रिक्वायरमेंट होगी dex2jar। तो हमने अभी APK से डेक्स में कन्वर्ट कर दिया एंड then अब डेक्स से जार में कन्वर्ट करना है। सो, यहाँ पे एक गिटहब रिपोजिटरी है जहाँ पे आप हमें डेक्स टूल जो है ये मिल जाएगा, यहाँ पे आप उसको डाउनलोड कर सकते हो। तो मैं इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप जाकर डाउनलोड कर सकते हो। सो एक्सट्रैक्ट करते हैं। सो, जब भी हम आगे इसमें जाते हैं तो यहाँ पे बैच फाइल जो कि विंडोज़ के लिए होती है और शेल फाइल जो कि लिनक्स के लिए होती है, वो सारे यहाँ पे प्रेजेंट है। तो अभी हमें क्या करना है, dex2jar में कन्वर्ट करना है, तो उससे रिलेटेड फाइल्स यहाँ प्रेजेंट होगी। सो, देख लेते हैं, dex2jar ये एस एच है एंड dex2jar। सो यहाँ पे देख सकते हो dex2jar batch file है यहाँ प्रेजेंट है। तो इसको जैसे ही रन करेंगे हमारी जो क्लासेस फाइल है वो कन्वर्ट हो जाएगी, लाइक जो classes dot D X file है वो जार कन्वर्ट हो जाएगी। तो जो classes dot D X file है वो उसमें ऐसे कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद मैं इसमें पेस्ट कर लेता हूँ ताकि हमें जो पाथ का प्रॉब्लम है वो शो ना हो। सी एम डी सो यहाँ पे मेंशन कर दिया है, इन क्लासेस जो फाइल है वो मेंशन कर देते हैं। सो यहाँ पे देख सकते हो classes hyphen dex to jar dot jar file create हो जाएगी अभी हमारी इसी डायरेक्टरी में। सो उसका वेट करते हैं। सो यहाँ पे क्रिएट हो गई फाइल। तो यहाँ पे हम जाकर डायरेक्टरी में देख सकते हैं जार फाइल। अब क्या हो गया, APK से D X format and then D X से जार फॉर्मेट, जो कि हम जावा फॉर्मेट बोल सकते हैं उसको। अब इस फाइल को हम रीड कर सकते हैं इजीली किसी भी टूल के हेल्प से। तो यहाँ पे मैं इस वीडियो में यूज़ कर रहा हूँ jd-gui या jadx gui। तो यहाँ पे अगर विंडोज़ में डाउनलोड करते हो तो डिपेंडेंसीज बहुत आती है, तो मैं अभी विंडोज़ लिनक्स में दिखा देता हूँ आपको। सो लिनक्स में डाउनलोड करने के लिए आपको सिंपल करना है sudo apt install jdgui। तो मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर लिया है इसको। अदरवाइज़ आप जो kali की रिपोजिटरी है वहाँ जाके देख सकते हो। तो उसको कैसे इंस्टॉल करना है, sudo apt install jdgui। तो यहाँ पे मेरा जो एप्लीकेशन इंस्टॉल हो गया है एंड जो वो जार फाइल थी वो मैंने kali लिनक्स में ऑलरेडी कॉपी कर लिया था। तो इस फाइल को ओपन कर सकते हैं यहाँ से, classes dot dex2jar and jar file आप ओपन कर लेते हैं। सो, यहाँ पे जो हमारा एप्लीकेशन है वो डिकम्पाइल होके जितने भी रिसोर्सेज है, जितने भी फाइल्स है या प्रेजेंट है वहाँ पे आप जाके देख सकते हो। सो, यहाँ पे आप जितनी भी एक्टिविटीज़ है इस एप्लीकेशन रिलेटेड वो आप देख सकते हो। तो यहाँ पे हार्ड कोडेड एक्टिविटी है तो कोड रीड कर सकते हो। जितनी भी अगर सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन हार्ड कोडेड हुई आप जाके देख सकते हो, जैसे कि congratulation you got this product for free. And अब हमें क्या करना है, लाइक जो APK थी वो उसको हमने इतने लंबे प्रोसेस से डिकम्पाइल किया एंड कोड रीड कर रहे हैं। अब इसका नेक्स्ट मेथड आता है apktool। APKtool से हम क्या करेंगे, हमें लाइक APK को एक्सट्रैक्ट करना, then dex2jar, ये इतनी रिक्वायरमेंट नहीं है। तो सिंपल मैं क्या करता हूँ, टर्मिनल पे जाते हैं। मैंने जो एंड्रॉइड है वो लिनक्स में भी डाउनलोड कर लिया है। तो apktool डी जो डिकम्पाइल कर रहा है एंड्रॉइड APK, जैसे एंटर करता है वो डिकम्पाइल करेगा सेम डायरेक्टरी नेम से। सो जो कि मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया कि apktool कैसे यूज़ होता है यहाँ पे। एंड apktool है उसकी आपको हेल्प कमांड दिखा देता हूँ कि क्या क्या रिक्वायरमेंट है, जिसकी हेल्प से आपको इजीली समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे एक फ्लैग है R S, so do not decode resources, and S है do not decode sources. Okay, so simply अगर मैं सेम एप्लीकेशन इस फ्लैग के साथ डिकम्पाइल करता हूँ तो मैं यहाँ पे दूसरी एप्लीकेशन जो डायरेक्टरी दे देता हूँ एंड्रॉइड टू। सो यहाँ पे डिकम्पाइल कर रहा है तो क्लियर कर लेते हैं। सो यहाँ पे देख सकते हैं जब मैंने आर एस फ्लैग यूज़ किया तो वो सारे कोड को इतना फुल डिकम्पाइल नहीं किया। तो यहाँ पे आप देख सकते हो डी एक्स फाइल्स और ये सारी प्रेजेंट है। बट अगर मैंने सिंपल APKtool use किया तो उसने फुली डिकम्पाइल कर दिया, तो आपको डी एक्स की रिक्वायरमेंट पड़ी ही नहीं, वो डायरेक्ट उसने डिकम्पाइल करके आपको दे दिया। तो आप APKtool के बाद में सीधा जो दूसरे टूल्स है जेड एच यू आई है वो टूल यूज़ कर सकते हैं। बट अगर आप पार्शियली यूज़ करते हो APKtool को तो आपके पास डी एक्स फॉर्मेट आ जाएगा एंड then D x को आप जार में कन्वर्ट कर दोगे। तो यहाँ पे आप पहला मेथड है जहाँ पे आप APK को डिकम्पाइल कर रहे हो and then D X to jar, फिर आपको जार फाइल को जेड यू आई में।
अदरवाइज आप यहाँ सेकंड मेथड यूज़ कर सकते हो APKTool, जो कि बहुत अच्छा टूल है, जिसकी हेल्प से आप क्या कर सकते हो, डायरेक्ट APKTool यूज़ करके मैनिफेस्ट फाइल रीड कर सकते हो एंड इस कोड को अब jd-GUI में ओपन कर सकते हो। नाउ अब थर्ड मेथड आता है bytecode viewer, जो आपको APKTool और इन सब की रिक्वायरमेंट हटा देता है। अगर आपको testing स्पीड में करनी है तो आप bytecode viewer यूज़ कर सकते हो। सो यहाँ पे हम आ जाते हैं Android टूल, Android टूल में। सो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी bytecode viewer डाउनलोड कर लिया है, तो इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा कि कैसे इसको इंस्टॉल डाउनलोड करना है और इंस्टॉल करना है। सो यहाँ पे CMD ओपन करते हैं, जावा हाइफन जार। इस जार फाइल की हेल्प से जो bytecode viewer है वो हमारा सिस्टम में इंस्टॉल लाइक स्टार्ट हो जाएगा। एंड अब क्या हो रहा है, हमें APKTool, jadx gui ये इन सब की रिक्वायरमेंट नहीं है। सिंपल आप जो APK मिलता है bytecode viewer में डालते जाओ। तो यहाँ पे मैं ऐड कर लेता हूँ। सो यहाँ पे आप यहाँ देख सकते हो प्रोसेसिंग में अभी। सो आप देख सकते हो जो APK है वो यहाँ पे डिकम्पाइल हो गया है। तो यहाँ पे सारी androidmanifest फाइल और सारे प्रेजेंट है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो OWASP, SAT, got and यहाँ पे जितनी फाइल्स है वो यहाँ प्रेजेंट, जितनी फंक्शनलिटीज है प्रेजेंट है। तो जिसे हमने हार्ड कोडेड एक्टिविटी देखी थी तो वहाँ पे सारा कोड मेंशन था, तो यहाँ पे सिंपली कोड है एंड इससे रिलेटेड जो इसका रिजल्ट है वो यहाँ पे मेंशन है और देख सकते हो। तो आपको यहाँ पे one by one step by step जाने की रिक्वायरमेंट नहीं है, सीधा bytecode viewer के हेल्प से आप कोड को रीड कर सकते हो, इजीली डिकम्पाइल कर सकते हो एंड यहाँ पे आप वल्नरेबिलिटीज आइडेंटिफाई कर सकते हो। अगर कोई दूसरी वल्नरेबिलिटीज जो हार्ड कोडेड रिलेटेड वल्नरेबिलिटीज हुई है वो आइडेंटिफाई कर सकते हो। तो इन टूल्स की हेल्प से हम एप्लीकेशन को डिकम्पाइल करेंगे एंड एक्सट्रैक्ट करके तो वल्नरेबिलिटीज आइडेंटिफाई करेंगे। तो जो नेक्स्ट वीडियो आएगी उसके अंदर में जो एंड्रॉइड है या जो भी आप सजेस्टेड करोगे एप्लीकेशन या कोई CTF हुआ उसको मैं एक्सट्रैक्ट करके लाइक आपको स्टैटिक टेस्टिंग करके वल्नरेबिलिटीज आइडेंटिफाई करके आपको शो करूंगा। तो आपको अगर कोई सजेशन हो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, और आपकी कोई डाउट हो इसमें तो आप मुझे DM कर सकते हो या कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। Thank you for watching my video.